दोस्तों WhatsApp video call, audio call और हमारी जो चैटिंग है, क्या ये सेव करके रखता है अपने सर्वर के ऊपर? इससे पहले भी मैंने अपने इस चैनल के ऊपर दो या तीन वीडियो अपलोड कर रखे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ पर जो comment है वो देखने को मिलती है। आप उन वीडियो की comment बॉक्स में जाके देख सकते हैं, वहाँ पर इतने सारे comment पूछे गए हैं जो कि बहुत सिंपल सिंपल जो comment है वो है वो बताया, जो मैंने वीडियो में बताया, या तो आप वीडियो को पूरा नहीं देखते हैं, लेकिन जो पूरा देखते हैं उन्होंने जो comment कर रखी है वो यही comment आ रही है कि हमारे जो वीडियो है वो समझ में आ गया और हमें पता भी लग गया कि जो व्हाट्सएप है वो हमारी चैटिंग को सर्वर पे सेव करता है, नहीं करता है, हमारी कॉल रिकॉर्डिंग करता है या नहीं करता है। लेकिन फिर भी जो comment आई है उसके बारे में आज मैं एक बार फिर से आपको क्लियर करने वाला हूं कि जो व्हाट्सएप है वो हमारी चैटिंग को सेव करता है या नहीं करता है, कॉल रिकॉर्डिंग करता है या नहीं करता है। आज का ये वीडियो आप पूरा देख लेते हैं तो शायद आगे आने वाले जो भी comment है वो यही होगी कि हमारे वीडियो समझ में आ गई, कोई भी comment है नेगेटिव नहीं आने वाली है कि हमारे वीडियो समझ में नहीं आया है। जो आपकी comment है वो मैंने यहाँ पे लिख रखा है, जो जो आपके क्वेश्चन आए हैं वो सारे मैंने यहाँ पे कवर कर लिया है, लगभग क्वेश्चन है वो कवर कर लिया, लेकिन फिर भी कोई रह जाता है तो आप नीचे comment बॉक्स में लिख सकते हैं। इसके बाद भी तो सबसे पहले बात करते हैं व्हाट्सएप के चैटिंग से बात करते हैं कि व्हाट्सएप पे हम जो चैट करते हैं, क्या ये चैटिंग है वो व्हाट्सएप अपने सर्वर के ऊपर सेव करके रखता है या नहीं रखता है। देखिए दोस्तों, सबसे पहली बात यह है कि व्हाट्सएप है वो अपने सर्वर के ऊपर जो हमारी चैट है वो सेव नहीं करके रखता है। आप व्हाट्सएप की जो प्राइवेसी पॉलिसी है उसको आप रीड कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। देखिए व्हाट्सएप ये बोलता है कि जो चैट सिस्टम है ये एंड टू एंड इंक्रिप्शन होता है। इसका मतलब ये होता है, मान लीजिए आप किसी सामने वाले के पास में चैटिंग कर रहे हैं, जब ये आपने कुछ भी लिखा है, जब ये सर्वर से गुजरता है, यानी डायरेक्ट तो जाएगा नहीं, व्हाट्सएप का जो सर्वर है उससे जब ये गुजरता है तो आपने जो लिखा है, आपके जो आपका डिवाइस है उससे निकलने के बाद में व्हाट्सएप के जैसे ही सर्वर में पहुंचता है तो वहां पर ये कोडिंग में बदल जाता है। मान लीजिए आपने कुछ भी लिखा है, हेलो how are you लिखा है, तो ये व्हाट्सएप के सर्वर के ऊपर एक कोडिंग भाषा में आ जाएगा। और जैसे ही सर्वर से निकलता है, सर्वर से निकल के ये दूसरे जिसको आपने भेजा है उसके डिवाइस में पहुंचता है, वहां पर अगर उसका इंटरनेट ऑन है तो आप दो टिक देखते हैं कि मैसेज है वो जा चुका है। जैसे ही ब्लू हो जाता है तब तो वो हो जाता है कि अगले ने हमारा मैसेज है वो देख लिया है, लेकिन वो एक ब्राउन से कलर में रहता है, यानी तो वहां पे पहुंच जाता है। इसका मतलब ये मैसेज अगले के पास पहुंच गया, इसका इंटरनेट ऑन है। पहुंचने के बाद में जो मैसेज है अगले के पास पहुंचने के बाद में वो डिकोड होगा, यानी सर्वर पे कोडिंग भाषा में था, और आगे पहुंचते ही वो डिकोड हो गया। जैसा आपने लिखा है सामने वाले को वो वैसा का वैसा ही दिखाएगा और जो पीछे बीच की प्रोसेस है सर्वर से वो चैट है वो गायब हो जाएगी, सर्वर पे वो नहीं रहती है। अब बात ये आती है कि जो चैट वगैरह है वो लीक कैसे हो जाती है। देखिए सिंपल सी सिंपल सा इसका एक तरीका है कि जो चैट होती है वो लीक कैसे होती है। ज़्यादातर जो केसेज मिलते हैं उसमें यही केसेज मिलते हैं कि जिसको आप चैट कर रहे हैं तो सामने वाले के पास से जो चैट है वो लीक होती है, ना कि सर्वर से लीक होती है। अब दूसरा क्वेश्चन एक ये भी बनता है कि जैसे कोई इन्वेस्टिगेशन चलती है व्हाट्सएप की तो जो चैट है वो रिकवर की जाती है। हाँ, ये बिल्कुल बात सही है आपकी, जो चैट है वो रिकवर की जाती है, लेकिन वो किस केस में की जाती है? वो की जाती है हाई प्रोफाइल कोई केस आ जाता है, मान लीजिए किसी केस की जांच चल रही है, वो जांच सीबीआई के पास में चली जाती है, तो वहाँ पर जो व्हाट्सएप है वो चैट को रिकवर करता है, क्योंकि व्हाट्सएप जो कंपनी है वो छोटी कंपनी नहीं है, बहुत बड़ी कंपनी है, इसमें इंजीनियर भी हैं, लेकिन जो छोटे मोटे केस जो चलते रहते हैं इनमें जो चैट है वो रिकवर नहीं होती है, सेव तो बिल्कुल भी नहीं होती है। वो व्हाट्सएप है वो भी रिकवर करके लेके आता है, यानी कि डिवाइस के जो ग्लिचेज होते हैं उनको ढूंढता है, जिसने भेजा है उसके ग्लिच ढूंढता है, जिसने प्राप्त किया मैसेज उसके ढूंढता है, और वहाँ से कुछ सबूत मिलते हैं तो उस प्रकार से वो जो चैट है वो रिकवर करके लाती है, ढूंढता है व्हाट्सएप है वो। अब बात करते हैं ऑडियो और वीडियो कॉल की। देखिए सिंपल तरीके से मैंने पहले भी आपको वीडियो में समझाया है कि व्हाट्सएप है वो आपका audio call video call recording नहीं करता है। आपने, आप ये चीज़ भी प्राइवेसी पॉलिसी के अंदर पढ़ सकते हैं व्हाट्सएप के कि वीडियो कॉल वीडियो कॉल कभी भी रिकॉर्ड है वो नहीं करता है। अब बात ये आती है, मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया कि कोई थर्ड पार्टी है वो आपके वीडियो और ऑडियो कॉल को रिकॉर्ड कर सकती है। अब आपकी comment ये आ रही थी कि थर्ड पार्टी कौन है, थर्ड पर्सन कौन है। अब देखिए सिंपल से आपको बताता हूं कि आजकल मार्केट के अंदर आप देखते हैं कि ऑनलाइन का ये ज़माना है, तो ऑनलाइन में आप देखते हैं कि स्क्रीन रिकॉर्डिंग जो एप्लीकेशन है बहुत सारी है, बहुत सारी आपको मिल जाएंगी, कहीं से भी आप ले सकते हैं। अब आपने किसी को कॉल किया और अगले को अगर आपकी कॉल रिकॉर्डिंग करना है तो किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन यानी स्क्रीन जो रिकॉर्डर एप्लीकेशन आते हैं वो अपने फ़ोन में इंस्टॉल करके और स्क्रीन को रिकॉर्ड कर सकता है। आप जैसे बात कर रहे हैं उस समय उसने स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर लिया तो आपकी जो स्क्रीन ही तो रिकॉर्ड हो रही है उस एप्लीकेशन के अंदर, तो आप जो बात कर रहे हैं वो पूरा का पूरा उस स्क्रीन रिकॉर्डर में आ जाएगा। तो वहां से वीडियो कॉल है वो जो लीक है वो हो जाते हैं। Audio call same process audio call की रहती है, चाहे आप ऑडियो कॉल करो, लेकिन जो एप्लीकेशन है वो स्क्रीन तो आपकी रिकॉर्ड करेगा, स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ साथ में उसमें वॉइस रिकॉर्डिंग भी होती है, तो वो आपकी वॉइस रिकॉर्डिंग भी है वो कर लेगा।
अब तीसरे बंदे की बात आई, मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया कि तीसरा बंदा आपकी जो रिकॉर्डिंग है वो कर सकता है। अब comment ये आ रही थी कि वो तीसरा बंदा कौन सा। देखिए आजकल ग्रुप कॉलिंग होती है, आप व्हाट्सएप पर एक साथ पाँच सात आदमियों को जोड़ करके बात कर सकते हैं। ठीक है, आपने यानी आप तीन बंदे जुड़े हुए हो, तीनों वीडियो कॉल कर रखा है तीनों ने। अब दो बंदे तो ठीक है बातें कर रहे हैं, लेकिन तीसरे के मन में पता नहीं क्या है, तो वो आपकी स्क्रीन रिकॉर्ड कर रहा है। यानी कि इस तरह से तीसरा बंदा आपकी स्क्रीन है वो रिकॉर्ड करके वीडियो कॉल और ऑडियो कॉल रिकॉर्डिंग कर सकता है। बाकी व्हाट्सएप है वो कभी भी नहीं करता है, ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। मैंने आपको यहाँ पर बता दिया लीक कैसे होती है, चैटिंग वगैरह वो लीक कैसे होती है, जिसको आप भेजते हैं उसी के द्वारा होती है। मैंने थर्ड पर्सन के बारे में भी आपको बता दिया कि थर्ड पर्सन है रिकॉर्डिंग कौन करता है, और यहाँ पे whatsapp chat जो बैकअप है उसके बारे में भी मैंने आपको कंप्लीट बता दिया है कि जो चैट होती है उसका बैकअप है वो कैसे व्हाट्सएप करता है। ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। एक बार मैं फिर क्लियर कर देता हूं कि आप व्हाट्सएप की जो प्राइवेसी पॉलिसी है उसको आप रीड कर सकते हैं। वहां पर चैटिंग है आपकी वो कभी भी व्हाट्सएप है वो सेव नहीं करता है, यानी वो सर्वर पर आपके रहती ही नहीं है, वो कोडिंग भाषा में जाती है अलग से। वीडियो कॉल ऑडियो कॉल कभी भी सर्वर पर नहीं रहता है। फोटोज की बात करता हूं मैं यहाँ पे कि आपके जो फोटोज हैं वो बिल्कुल व्हाट्सएप पर सेव होते हैं। व्हाट्सएप के सर्वर पे आप कोई फ़ोटो भेजते हैं वो सेव होते हैं, लेकिन वो कब तक होते हैं ये एक चीज़ देखिए। जैसे आपने फ़ोटो भेज दिया, अगले के पास में फ़ोटो नहीं गई, यानी अगले ने फ़ोटो नहीं देखी है, उसका इंटरनेट चालू नहीं है और एक ही टिक लगा है कि जो मैसेज पहुंचा नहीं है उसके पास में, आपने जो फ़ोटो भेजी है वो पहुंची नहीं है, तब तक व्हाट्सएप के सर्वर के ऊपर आपकी फ़ोटो है वो रहेगी। और जैसे ही अगला बंदा है वो देख ली आपकी फ़ोटो कि आपने क्या भेजा है और उसने टिक किया, ब्लू टिक आ गया कि ये फ़ोटो देख लिए, तो वहां से व्हाट्सएप का जो सर्वर है उस पर से जो फोटोज है वो डिलीट हो जाती है। ठीक है, अब बात यह आती है कि फोटोज लीक कैसे होती है, तो सेम वही प्रोसेस है जो आपकी चैटिंग की है वही, या तो जो चैट जो लीक्स है वो आप जिसने भेजा है उसके द्वारा होती है या फिर अपने खुद के द्वारा होती है। यानी आप एक चीज़ और, अगर आप व्हाट्सएप पे पर्सनली कोई फ़ोटो वगैरह, वीडियो वगैरह या फिर पर्सनली चैट करते हैं तो आप अपने स्मार्टफोन के अंदर कुछ ऐसे एप्लीकेशन आते हैं, थर्ड पार्टी एप्लीकेशन होते हैं, जिसको हम परमिशन दे देते हैं, यानी वो फोटोज गैलरी का भी परमिशन ले लेता है, वो कॉन्टैक्ट का भी ले लेता है, हमारे कॉल एसएमएस का भी ले लेता है। तो इस प्रकार की जो अननोन ऐप होते हैं जिस पे आपको ट्रस्ट नहीं है, उस प्रकार के ऐप को आपको परमिशन नहीं देना है, अपने स्मार्टफोन में इंस्टॉल करके नहीं रखना है। जो प्ले स्टोर पर है आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं, प्ले स्टोर के अलावा आप कहीं से डाउनलोड करते हैं तो ये अपने स्मार्टफोन के लिए हार्मफुल होते हैं, तो इनको आप कभी भी परमिशन है वो नहीं दे सकते हैं, क्योंकि ये आपकी निजी जानकारियों के साथ-साथ अपनी जो पर्सनल यानी कि बैंकिंग डिटेल्स होती है वो भी चुराते हैं, और जो पर्सनल जो हमारे फ़ोन के जो वीडियो कॉल सॉरी वीडियो है, फोटो है, जो भी है, चैट मैसेजिंग वगैरह है, इनकी परमिशन लेके ये कुछ भी यूज में है, इसको ले सकते हैं। तो ये आपको ध्यान में रखना है, किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को कभी भी आप अपने स्मार्टफोन में परमिशन नहीं देना है। जिस एप्लीकेशन पे आपको ट्रस्ट है उसी को परमिशन देना है। तो मेरे हिसाब से आज के वीडियो में सारा का सारा डाउट है वो शायद क्लियर हो गया होगा आपका, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा आपको? अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के पास में। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ऐसे ही वीडियो आपको हमेशा इस चैनल के ऊपर मिलते रहेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं एक और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर। जय हिंद, वंदे मातरम।